कि मोदी जी जब से आए तब से कुछ ना कुछ लगा ही रहा है।
नोटबंदी देख ली नया नया जो मतलब मेरे पूर्वज नहीं देखे वो मैं देख ली अच्छे खासे लॉकडाउन देख ली सब कुछ देख ली। अब अगर वेस्ट बंगाल में आएगा तब क्या क्या देखने मिलेगा वही आँख देखे।
नमस्कार, आदाब। इस वक्त हम कोलकाता के मनीमठ मैदान में हैं। चुनाव की तैयारी तमाम सियासी पार्टी की तरफ से जारी है। तमाम सियासी लीडरान प्रचार में उतर चुके हैं, तो वहीं दूसरी तरफ जनता के अंदर भी जोश देखने को मिल रहा है। वो किस पार्टी के समर्थन में वोट देंगे ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। दो मई का इंतज़ार करते हैं, लेकिन इससे कबल हमारे साथ कुछ लोग बातचीत करने के लिए मौजूद हैं इस मैदान में, उनसे जानेंगे क्या राय है आपका।
एक मच्छर जिस तरह आदमी को हिजड़ा बना देता है, एक प्राइम मिनिस्टर पूरा देश को हैंडीकैप बना दिया है मिथुन चक्रवर्ती की तरह। उसके बाद मैं और कुछ नहीं कहना चाहता, आप इनसे सवाल कीजिए।
क्या नाम हुआ आपका?
जी मेरा नाम पूजा सिंह है।
देखिए ये
फ़िलहाल तो मेरे यहाँ पर अभी लॉकडाउन में जो हो इतना बड़ा मुसीबत आया लॉकडाउन में हमेशा हमारी शशि पांजा दीदी जो हमारी 26 नंबर वार्ड से सब कुछ हम लोग की सहायता मदद की चावल दाल सब कुछ मदद की। यहाँ तक कि अभी जो चल रही है तो हम लोग की कोलकाता 26 नंबर वार्ड पे चापाकल की सुविधा दी और प्लस लैट्रिन बाथरूम से लेके लाइट वगैरह सब कुछ की सुविधा दी है उसी ने।
मोदी जी बोला सोनार बांग्ला बनेगा।
वो तो सपना है मेरा ज़िंदा रहूँगी तब तो।
मेरा नाम अंकिता है और अभी हम लोग मनीमठ में हैं। सही बोलने से हमेशा इंसान पसंद करते हैं और कोलकाता में और वेस्ट बंगाल में पूरा हम लोग को ममता बनर्जी चाहिए जो हम लोग के सपोर्टेबल है। और हमारे ट्रांसजेंडर कम्युनिटी से बहुत सारे मतलब हेल्प उनके तरफ से मिला है तो इसीलिए हम लोग का तरफ से और बहुत आदमी है जो चाहते हैं कि हम लोग की ममता दीदी वेस्ट बंगाल में रहे। पर वो बैठ के भी चाहे उनका पैर में कुछ भी हुआ जीतेगी तो वही इतना मुझे कॉन्फिडेंस है कि मैं हमारी ममता बनर्जी जीते। जल्दी से दीदी ठीक हो जाओ जल्दी से हम लोग का ब्लेसिंग आपके साथ में है बस आप जल्दी से ठीक हो जाओ और फिर से जैसे वेस्ट बंगाल आप संभाले थे वैसे संभालो।
क्या Kinner समाज को डर लगता है मोदी सरकार से?
हाँ क्योंकि वो हमेशा इंसान का पेट में लात मारता है। इंसान पीठ में लात मार ले तो अच्छा है, पर पेट में कभी लात नहीं मारना चाहिए। Because हम लोग का कुछ दिन पहले भी ऐसे ही चीज़ लेकर के जो हम लोग मतलब हम लोग का जो Kinner समाज का जो बधाई है वो हम लोग मांगते थे, पर उसको भीख का सीनी में ढाल दिया गया था, जिसका चलते बहुत प्रॉब्लम हुआ Kinner समाज को। जिसे बस यही रिक्वेस्ट है, आप अच्छा नहीं सोच सकते हो तो अगर कोई अच्छा सोचे तो उसको रोको भी मत, अच्छा सोचने वाले रहे और जो बुरा सोच रहे वो बुरा में जाए।
शेर सर्कस में रहे या जंगल में रहे, शेर शेर होता है। ममता बनर्जी जख्मी है तो क्या हुआ, फिर भी ममता बनर्जी बंगाल की शेरनी है। बस मैं ये कहना चाहता हूँ।
मोदी आए यहाँ पे पूरा सत्यानाश कर दिया। मोदी नहीं चाहिए, ममता, मोदी हटाओ ममता बचाओ, ये तो मैं चाहती हूँ। यहाँ पे मोदी हटाओ देश बचाओ।
बचाओ देश बचाओ।
मुझे ममता दीदी चाहिए। ममता दीदी के जैसा मंत्री मुझे आज तक ज़िंदगी में मैंने देखी नहीं हूँ। मैं चाहती हूँ जो ममता दीदी सहायता करो, वो माँ से भी बढ़ के है। जब से ममता दीदी आई बच्चे लोग को पैसा भी मिलता है, स्कूल में कपड़े भी मिलता है, अच्छा अच्छा खाना भी मिलता है, ट्रांसजेंडर का सहायता भी चाहती हूँ, सब कुछ मिलता है। मोदी जब से आया ट्रांसजेंडर के लिए ऐसे मिछिल भी उठा जो ट्रांसजेंडर नहीं हो।
ममता दीदी जब आई तो ट्रेन में भी हम लोग का फ्री कर दिया, सब कुछ फ्री कर दिया। मैं चाहती हूँ जो ममता दीदी और भी इससे आगे हम लोग के लिए सहायता करे। ममता दीदी को मुझे चाहिए, मोदी हटाओ, ममता दीदी को बैठाओ। मैं चाहती हूँ, मेरा ये रिक्वेस्ट है, ममता दीदी जीते इसमें।
Modi
छोटे छोटे मासूम बच्चे लोग जो जन्म होता है, ये लोग, वो लोग को पैसा मिलता है। ऐसा मोदी जब मेरे मेदिनीपुर में भी सब हॉस्पिटल बनाई है, सबको मैं सुनी हूँ यहाँ पे भी एक हॉस्पिटल बनाई है, वो सब जगह मैं देखती हूँ जो सब ममता दीदी के नाम फटो।
मेरे मेदिनीपुर में भी कितना कुछ हुआ।
मोदी क्या क्या किया है, कुछ नहीं किया है मोदी कुछ नहीं किया।
करते क्या नाम हुआ, कहाँ से आए?
मैं राणा कर्मकार हूँ, जलपाईगुड़ी का हूँ, मैं कोलकाता में काम करता हूँ।
जलपाईगुड़ी में बीजेपी स्ट्रांग पोजीशन पे है।
वो जब लोकसभा हुआ था तब कुछ था, लेकिन परसों ही बीजेपी का अपना दफ्तर ही वो लोग जला दिए, जल चुका है बीजेपी बंगाल में।
योगी आदित्य आदित्यनाथ बंगाल में आए, सारे मिनिस्टर सेंट्रल मिनिस्टर बंगाल में आ रहे हैं, अब तो बदलाव यहाँ पे है।
हमारा बंगाल टूरिज्म का एक नारा है कि ब्यूटीफुल बंगाल, ये बंगाल घूमने के लिए बहुत अच्छा है, लोग घूम रहे हैं, हमें टैक्स भी मिल रहा है बंगाल में। जो जन्म से लेकर मौत तक हर एक आयोजन में ऐसा बंगाल का ऐसा भी कोई आदमी नहीं है अभी, वो चाहे अमीर हो, गरीब हो, हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, सबको ही सरकारी कोई ना कोई सुविधा मिल रहा है।
दुर्गा पूजा यहाँ पे पाबंदी लग जाती है क्या?
ना, ऐसा कोई बात नहीं। दुर्गा पूजा बहुत देर से पहले तो हम लोग पंचमी से मनाते थे, अभी ऐसा हुआ कि इतना पूजा होता है, इतना ज़्यादा दिन से महालय की बात है, जो प्रथमा होता है प्रथमा से ही होता है हमारा पूजा।